हेलो एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है मेरे एक और वीडियो में। आज का जो टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है इकोनॉमिक्स से। तो आज हम सब एक और संगठन के बारे में पढ़ेंगे जिस संगठन का नाम है G-7, जिसको बोलेंगे groupof7countries, सात विकसित देशों का समूह। ठीक है, इसके बारे में पढ़ेंगे। यो, ये आए दिन न्यूज़ में रहता है, तो इसके बारे में संक्षिप्त जानकारी आपको पता होनी चाहिए। कहीं बाई चांस क्वेश्चन आ गया, ऐसे चांस है कि इस बार 69 बीपीएससी में आपके ब्रिक्स, G20 और एससीओ से क्वेश्चन बनने के चांस ज़्यादा है, क्योंकि इसकी जो होस्टिंग है, आ, ब्रिक्स तो इंपॉर्टेंट है ही, पर एससीओ और जो आपका G20 है इसकी होस्टिंग 2023 में भारत कर रहा है, तो इन दोनों का आप बड़े अच्छे ढंग से करके जाएंगे। ठीक है, G20 पे तो मैं वीडियो पहले ही बना चुका हूँ, एससीओ पे जल्दी वीडियो आपको मिल जाएगा। फिलहाल आज हम सब पढ़ेंगे G-7 और ये इकोनॉमिक्स का टॉपिक चल रहा है और डेली मैं कोशिश कर रहा हूँ, आप सबसे वादा भी किया हूँ कि डेली एक टॉपिक इकोनॉमिक्स का आएगा। ठीक है, इकोनॉमिक्स को मैं बिल्कुल छोटे-छोटे वीडियो के माध्यम से पढ़ा रहा हूं ताकि आपको पढ़ने में आसानी हो और आप आसानी से क्वेश्चन को टैकल कर पाएँ। ठीक है, डेली छोटा-छोटा टॉपिक करेंगे तो 3 से 4 महीने में आ-, आसानी से सारा एक-एक करके कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, चलिए सात विकसित देशों का समूह शुरू करते हैं जिसका नाम है G-7। तो इसकी स्थापना 1975 में फ्रांस के पेरिस में हुई थी। आ, कारण क्या था स्थापना करने का, तो यह तत्कालीन तेल संकट की समस्या के समाधान के लिए किया गया था। संस्थापक देश की संख्या 6 थी, जिसमें America, Britain, France, Italy, Germany और जापान आते हैं। ठीक है, G-7 कैसे कहलाया और ये G-7 कैसे G8 हुआ और फिर G8 से G7 कैसे आया, अभी इसी वीडियो में आगे जानेंगे। ठीक है, चलिए तीसरा पॉइंट देखते हैं। तो इसकी स्थापना में फ्रांस के तत्कालीन राष्ट्रपति यानी उस टाइम जो राष्ट्रपति थे बेलारी किंग्सकार्ट की अहम भूमिका थी। तीसरा नंबर इंटरेस्टिंग पॉइंट है, पहले तो 6 कंट्री थे संस्थापक, आपको मैंने अभी बताया। 1976 में कनाडा को शामिल करने पर इस समूह को G-7 कहा गया। उसके बाद ये G7 G8 में भी बदलता है, कैसे बदलता है वो अभी देखिए। 4 नंबर पॉइंट है, उन्नीस सौ संतानवे में रूस को शामिल किया। ठीक है, फिर इस संगठन को G8 कहा गया, किंतु 24 मार्च 2014 को यूक्रेन विवाद के कारण रूस को हटा दिया गया और पुनः यह G8 से क्या हो गया, G7। एक्चुअल में क्या हुआ था, 24 मार्च 2014 को, आ, यूक्रेन की एक जगह था क्रीमिया, क्रीमिया को रशिया द्वारा कब्जा लिया गया था, जिस कारण से ये G8 से यानी रशिया को हटा दिया गया G-7 कंट्री द्वारा, और ये पुनः यह संगठन क्या बन गया, G7। और अभी तक रशिया फिर से वापस G7 में शामिल नहीं हुआ है और अब होगा भी नहीं मुझे लग रहा है, क्योंकि अभी तो आपको पता होगा रूस यूक्रेन युद्ध चल रहा है, तो उसके अकॉर्डिंग तो आप समझ लीजिए जब एक छोटा सा क्षेत्र कब्जा लिया तभी इसको रशिया को हटा दिया गया, अब तो बहुत बड़ा क्षेत्र कब्जा लिया है तो फिर अभी तो शामिल होने का कोई चांस है ही नहीं। ठीक है, तो रूस और यूक्रेन चल रहा है, रूस यूक्रेन अभी भी चल ही रहा है और एक साल से ज़्यादा हो चुके हैं। फिलहाल आगे बढ़ते हैं, हम सब जी सेवन पे वापस आते हैं, ठीक है। पांचवा पॉइंट देखते हैं जी सेवन से रिलेटेड। चलिए पांचवा पॉइंट हम सब देखते हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग पॉइंट है। जी सेवन के पास वैश्विक संपत्ति का आधा हिस्सा है, मतलब पूरे दुनिया के संपत्ति का आधा हिस्सा सिर्फ G-7 कंट्री के पास है। इसका वैश्विक सकल घरेलू उत्पाद, जिसको जीडीपी बोलते हैं इंग्लिश में, 40% का योगदान है, मतलब बहुत ज़्यादा है। दो ब-, दो बटे पाँच हिस्सा, मतलब आप 40% समझ लीजिए, काफ़ी बड़ा हिस्सा जीडीपी का वो मात्र ये G-7 कंट्री के पास है, ठीक है। छठा पॉइंट देखिए, G-7 एक गैर सरकारी और गैर समाजवादी संगठन है। इसका ना तो कोई मुख्यालय है और ना ही इसके लिए सदस्य राष्ट्रों द्वारा किसी प्रकार का बजट का कोई प्रावधान है, ठीक है। तो अगर G-7 का आपको मुख्यालय पूछेगा तो वो नहीं है। और इंटरेस्टिंग ऐसे ही क्वेश्चन बनेगा आपसे, जैसे कि दो तीन पॉइंट आपको दे दिया जाएगा कि G-7 का मुख्यालय जिनेवा में है, ठीक है। G-7 के पास वैश्विक सकल घरेलू उत्पाद का 40% का योगदान है। आ, दो लाइन हो गया। तीसरा पॉइंट में दे देगा कि G-7 उन्नीस सौ छिहत्तर में एस्टेब्लिश्ड हुआ था, नीचे दे देगा निम्नलिखित में से कौन सही है। तो अगर आपको पता होगा आप तो तुरंत मार देंगे जिनेवा, G-7 का मुख्यालय जिनेवा में है, जबकि G-7 का मुख्यालय ही नहीं है, ठीक है। तो अगर आप डिटेल में पढ़ेंगे तो आप आ-, आसानी से सिक्सटी नाइन बीपीएससी को टैकल कर पाएंगे। जैसा कि अड़सठवां में क्वेश्चन पूछा गया था, उसी तरह उनहत्तरवां में उससे थोड़ा लेवल हाई ही पूछा जाएगा। इसलिए पूरी बारीकी से हर एक पॉइंट को याद करें, ठीक है। पांच नंबर पॉइंट, छह नंबर पॉइंट सारा इंपॉर्टेंट है, आपके मुंह पे रहना चाहिए, ऐसा याद कर लें, ठीक है, ताकि कोई भी वहां पे कंफ्यूजन ना हो और इसको स्किप बिल्कुल ना करें। ये मेरे कॉपी में जो मैं लिखता हूँ, नोट्स बनाता हूँ, वही मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो आप एक भी मिस नहीं कर सकते हैं, एक भी पॉइंट, सारा पॉइंट इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं, कुछ और पॉइंट्स देखते हैं G-7 के बारे में। तो G-7 के बारे में आप समझ गए होंगे कि ये, आ, गैर सरकारी और गैर समाजवादी संगठन है, इसका कोई मुख्यालय वगैरह नहीं है। दूसरी बात, जो कंट्री होस्ट करती है G-7 को, वही उसका खर्चा उठाती है। जैसे कभी अमेरिका द्वारा किया जाता है, कभी, आ, कनाडा द्वारा किया जाता है, कभी जर्मनी, कभी जापान, तो इस प्रकार से चलते रहता है। तो जो कंट्री होस्ट करेगी वही उसका खर्चा उठाएगी उस साल का, और प्रतिवर्ष लगभग G-7 का, आ, होता है कार्यक्रम, ठीक है। चलिए सातवां पॉइंट हम सब देखते हैं। ग्लेन ईगल्स स्कॉटलैंड के इकतीसवां शिखर सम्मेलन में पांच विकासशील देश भारत, चीन, ब्राजील, दक्षिण अफ्रीका और मैक्सिको को पहली बार बुलाया, ठीक है। इसे आउटरीच पार्टनर्स यानी ओ फाइव का नाम दिया। अभी मैंने आपको बताया आठवां नंबर पॉइंट, इसका सम्मेलन प्रतिवर्ष होता है, ठीक है, तो मैं बता ही रहा हूँ, और प्रतिवर्ष होता है और जो भी कंट्री होस्ट करती है, अ, G-7 को, वही उसका खर्चा का समन्वय करती है, ठीक है। अब देखिए G-7 बनाने का उद्देश्य क्या था, तो विभिन्न आर्थिक और अंतर्राष्ट्रीय राजनीतिक विषयों पर विचार विमर्श करना है, ठीक है। तो इसमें कोई भी, अ, संगठन नहीं है, ये बहुत बड़ा, बस सात सात देश का ग्रुप है। बाकी इकोनॉमी में काफ़ी पावरफुल है। बाकी इसका कोई बजट वगैरह का प्रावधान नहीं है, जैसे कि ब्रिक्स वगैरह में बजट का प्रावधान है। ब्रिक्स में जैसे लोन के लोन के लिए न्यू डेवलपमेंट बैंक बनाया गया है। लेकिन G-7 बस एक आर्थिक, सामाजिक और अंतर्राष्ट्रीय जितना भी मुद्दा होता है, फॉर एग्जांपल अभी रूस यूक्रेन मुद्दा, तो अभी सारे जितने भी सेवन कंट्री हैं बैठ के चर्चा करेंगे कि क्या करना है, डिसीजन मेकिंग जो भी है, तो ये किया जाता है G-7 में। तो ये G-7 के नौ पॉइंट थे, ओवरऑल आप समझ गए होंगे, इसी से क्वेश्चन पूछेगा और और आप पूरा नौ पॉइंट्स आप याद करेंगे, ठीक है, क्योंकि याद नहीं करेंगे तो फिर एक एक पॉइंट याद करके जाएंगे, फिर दिक्कत है, फिर वन लाइनर आने वाला है नहीं सिक्सटी नाइन बीपीएससी में, इस बात से आप सब निश्चिंत रहिए, ठीक है, क्योंकि चेयरमैन सर पहले ही बोल दिए हैं कि आपको डीप नॉलेज रखना पड़ेगा, तो डीप नॉलेज रखना है तो पूरा एक एक पॉइंट आपको बारीकी से जांच करके उसको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, तभी आपका एग्जाम निकल सकता है। चलिए अब इसी उद्देश्य के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इकोनॉमिक्स का डेली एक वीडियो आएगा, कुछ पाँच सात आठ मिनट का होगा वीडियो, तो आपको काफ़ी हेल्प करेगा। छोटा सा वीडियो आप थो, थोड़े से समय खर्च करके आप अच्छा चीज़ सीख सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो और मेरी मेहनत सच में अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। देखते हैं न्यू व्यूवर्स भी देखते हैं पर सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो प्लीज़ बहुत मेहनत लगता है एक वीडियो बनाने में, तो थोड़ा सा सपोर्ट कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को देखें और इसे नोट डाउन करें कॉपी में, प्लस आप याद भी करें, ठीक है। और टेस्ट जो वीकली टेस्ट है वो हो ही रहा है, आप देखें टेस्ट नंबर फाइव ऑलरेडी आज ही अपलोडेड मैं कर दिया था, आप नहीं दिए हैं तो जाकर टेस्ट दे दें। टेस्ट से आपका आत्म मूल्यांकन होगा और आप कुछ आ, सीखेंगे उसमें से टेस्ट में, और आप जहाँ पे भी मिस्टेक कर रहे हैं वहाँ पे आप सुधार कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आ, तब तक के लिए thank you, take care and bye bye.